क्यों ब्लू स्टार ऑपरेशन हुआ, क्यों चौरासी के दंगे हुए, क्यों पंजाब में छत्तीस हजार बेगुनाह का कत्लेआम हुआ, क्यों उन्हीं में उसमें से उन्नीस हजार हिंदू भाइयों का कत्लेआम क्या हुआ, उसका कौन जिम्मेदार? मेरा सवाल का जवाब दीजिए।
BITTA जी, बहुत स्वागत आपका हेडलाइंस इंडिया पर। आप बॉर्डर के बाद सीधा इतने सालों बाद द कश्मीर फाइल्स देखने गए, आखिर आपने देखा क्या फिल्म में?
देखो, जिंदगी का बहुत सफर गुजर गया, कोई पिक्चर ऐसी थी नहीं जो देखने के लायक हो। ये पिक्चर की तस्वीर और पिक्चर के साथ मेरा दिल जुड़ा हुआ था और इस कश्मीरी पंडितों की शहादतें, इनका प्लान जिस तरीके से बताया गया भी घरों से निकाल करके एक लाइन में खड़ा करके मुस्लिम भाइयों को छोड़ दिया गया और हिंदू भाइयों का गोलियों का निशाना बना दिया गया। उसमें अकेला कोई कश्मीरी पंडित नहीं था, किसी की बहन थी, किसी की मां थी, किसी का बेटा था, छोटा बच्चा था। यही पंजाब के हालात मैंने अपनी आंखों से देखे। जब पंजाब में खालिस्तान की मांग उठी थी तो उसमें ट्रेनों से, बसों से निकाल करके जो लोग अपने बच्चों के लिए रोटी कमाने के लिए, अपने माँ बाप के लिए रोटी कमाने के लिए निकले थे, एक लाइन में खड़ा करके सिख भाइयों को छोड़ करके हिंदू भाइयों को गोलियों का निशाना बना दिया जाता था। तो तस्वीर बिल्कुल एक जैसी थी। तो मेरा मन आया मैं इसको देखूं, पर मैं ये महसूस करता हूं कि वो पिक्चर में सिर्फ गोलियां दिखाई गई, आतंकवादी दिखाए गए, बहता हुआ खून दिखाया गया, पर हमने वो चीज कहीं ना कहीं भूल गए या कोई मजबूरी होगी कि इसके पीछे पॉलिटिकल टेररिज्म फैलाने वाला कौन सा पॉलिटिशियन था, कौन सी राजनीतिक पॉलिटिकल पार्टियां थी जिन्होंने ये पॉलिटिकल टेररिज्म फैलाया और उसके बाद कश्मीरी पंडित भाइयों का प्लान हुआ, उनकी बहू बेटियों का प्लान हुआ, उनके ऊपर गोलियां बरसाई गई, उनके ऊपर बम चलाए गए, उनको मार करके दीवारों के ऊपर, पेड़ों के ऊपर बांध दिया गया। यह तस्वीर दिखाने के लिए कश्मीरी पंडित भाइयों को कि आपका भी यही हशर होगा जिस तरीके से इनका हुआ है अगर आप कश्मीर छोड़ के ना गए, तो उनको मजबूरी में कश्मीर छोड़ना पड़ा। हमने आतंकवादी तो दिखा दिए, हमने ये भी बता दिया कि पीछे आईएसआई था, पर आईएसआई से पहले कौन था? आईएसआई तो बाद में आई, पाकिस्तान तो बाद में आया, पहले तो हिंदुस्तान के पॉलिटिशियन थे, पहले तो पहले की सरकारें थी। मेरी एक बात सुनिए, मैं फिर कहूं, मैं पुराना कांग्रेसी हूं, जो कांग्रेस में सरदार पटेल जी भी थे, इस कांग्रेस में लाल बहादुर शास्त्री भी थे, इस कांग्रेस के अंदर सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के कभी आज़ादी से पहले प्रेसिडेंट भी रहे, इस कांग्रेस में बाबा साहब अंबेडकर भी थे। ये कांग्रेस आज़ादी की कांग्रेस कांग्रेस बुरी नहीं थी ना कांग्रेस बुरी है। कांग्रेस में है तो बुरे लोग हैं ऐसे लोग जो इस पिक्चर का विरोध कर रहे हैं। मेरे से बहस करा दीजिए उनको। उनके टाइम पे पिक्चर क्यों नहीं बनी? किसी की हिम्मत नहीं थी कि उस टाइम पे ये ऐसी पिक्चर बना दे। ये कहते रहे अफजल को फांसी नहीं होनी चाहिए, ये रोकते रहे कसाब को फांसी नहीं होनी चाहिए। कसाब को तो फांसी तब हुई जब बाला साहब ठाकरे जी की डेथ हुई, करोड़ों की भीड़ उमड़ी तो उनका डिमांड ध्यान डिवर्ट करने के लिए इन्होंने फांसी दे दी। अफजल को कहाँ फांसी देते थे? अफजल को तो ये कहते रहे फांसी होनी नहीं चाहिए। जब सारे परिवारों के साथ मिलकर के मैंने मेडल उठाए राष्ट्रपति अब्दुल कलाम जी को, तो अफजल को तो तब फांसी दी। इन्होंने तो कहा 370 धारा हटनी नहीं चाहिए। अगर ये जो 370 धारा अभी हटी, कश्मीरी पंडितों की शहादत की, कश्मीरी पंडितों के प्लान की, कश्मीर के अंदर जवानों की शहादत की, कश्मीर के अंदर बहनों के सुहागों की, कश्मीर के अंदर तिरंगे झंडे के अपमान की, तो कश्मीर के अंदर जो हमारे जवानों पे पत्थर फेंके जाते थे, ये जिम्मेदार हैं। जो जो पॉलिटिकल पार्टियाँ रही, जितना कत्लेआम हुआ कश्मीर के अंदर, अगर अब नरेंद्र मोदी जी ने 370 धारा हटा के अमन शांति कर दिया, मैं मानता हूं गोलियाँ अभी भी चलती हैं, पर जवान शहीद नहीं होता, कम होते हैं। एक गोली चलती सौ जवाब देते हैं। अगर हमारे एक जवान की शहादत होती है ना शाम को, तो सुबह उनके दस मार के हम लोगों के सामने
फ़िल्म के बाद अब फारूक अब्दुल्ला, महबूबा मुफ्ती ज़बरदस्त बयानबाजी कर रहे हैं, ऐसे बयान जो उनके जख्मों पर नमक छिड़कने का काम कर रहे हैं। कैसे आप देखते हैं इसको?
हमें हमें ना फारूक अब्दुल्ला से फर्क पड़ता है, ना महबूबा मुफ्ती से फर्क पड़ता है। ये प्रथम राष्ट्र है, राष्ट्र हमारा मजबूत है और आतंकवादियों के ऊपर नकेल है। और मैं अग्निहोत्री जी को कहूंगा कि अभी पिक्चर के पार्ट अधूरे, इसके कम से कम चार पांच पार्ट बनने चाहिए और पंजाब के ऊपर भी बनने चाहिए। पंजाब के अंदर भी छत्तीस हजार बेगुनाहों का कत्लेआम हुआ, पंजाब के अंदर भी छत्तीस हजार में से उन्नीस हजार हमारे हिंदू भाइयों का कत्लेआम हुआ, वो क्यों नहीं दिखाएँगे? पंजाब के अंदर भी हिंदू भाई और सिख समाज के जो सेकुलर लोग थे उनको पंजाब से प्लान करना पड़ा, वो भी पिक्चर दिखानी चाहिए ताकि इनके पीछे पॉलिटिकल टेररिज्म क्या है। पंजाब के पीछे भी पॉलिटिकल टेररिज्म था। उस पवित्र जगह के ऊपर जहाँ हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई नमस्तक करता है, वहाँ भिंडरावाले को हथियारों के साथ भेज दिया। गुरुद्वारा साहब में हथियारों का क्या काम, गुरुद्वारा साहब में A K forty seven rocket launcher का क्या काम, गोला बारूद का क्या काम, क्यों भेजा गया? इनके होते हुए गए, इसलिए क्या ये चीज पिक्चरों में दिखाई जाएगी? देखो ऐसा है, ये लखीमपुर की बात और गोधरा की बात, अब ये वो बातें करते हैं लोग जो हार चुके हैं मैदान जंग से, जिनका कोई बेस नहीं रहा। बात तो कश्मीर की करें, बात तो पंजाब में खालिस्तान की करें, बात तो कश्मीर की इसलिए करें कि कश्मीर के मुद्दे के कारण छब्बीस ग्यारह की घटना हुई, कश्मीर के मुद्दे के कारण फैजाबाद के अंदर, कश्मीर के मुद्दे के अंदर वाराणसी के अंदर, कश्मीर के मुद्दे के अंदर छब्बीस ग्यारह की घटना हुई। कश्मीर के मुद्दे को लेके जयपुर के अंदर एक दिन के अंदर 120 लोगों की शहादत हुई। कश्मीर के मुद्दे को लेकर के दिवाली के दिनों में ट्रेनों में और दिल्ली के जगह जगह सरोजिनी नगर में बम ब्लास्ट होते थे। कश्मीर के मुद्दे को लेके ये कूदरा कार्ड कहाँ से ले आए? बना ले, ये आप बना लें, अगर इन्होंने बनाई तो ये बना लें, कोई ढूंढ ले इनके छत्तीस सौ डायरेक्टर हैं उनको ढूंढ के बना ले, इनको कौन मना करता है? सही हो तो दिखा दें। पर सवाल तो कश्मीर के बात को भड़काने की कोशिश क्यों कर रहे हैं? खालिस्तान के मुद्दे को भड़काने की कोशिश क्यों कर रहे हैं? आपने देखा अभी दीप संधू की डेथ हुई, ठीक है? दीप संधू की डेथ के बाद जब संस्कार पे बॉडी लेके जा रही थी तो क्या नारे लगते हैं? गीता जी को बुलाना होगा, खालिस्तान बनाना होगा। अरे गीता जी ने क्या बिगाड़ा आपका? इतना बड़ा गीता जी का इतिहास, कृष्ण जी महाराज के वक्त का हरियाणा की धरती का इतिहास, जहाँ से ये किसान आंदोलन के नाम के दीप संधू ने यहाँ पे तिरंगे झंडे का आके अपमान किया था। अरे दुख है उसकी मौत का, हमें दुख है। अरे गीता जी ने आपको क्या बिगाड़ा है? किसी हिंदू ने आपको क्या बिगाड़ा है? मेरा आपसे सवाल है, बंगाल के अंदर इलेक्शन के बाद, या असम के अंदर, या जम्मू कश्मीर के अंदर, या पंजाब के अंदर आतंकवादियों ने हिंदू समाज के लोगों को गोलियों का निशाना बनाया, कश्मीरी पंडित भाइयों को गोलियों का निशाना बनाया, उनकी बाहू बेटियों की इज्जत के ऊपर अटैक किया। क्या किसी हिंदू समाज के किसी व्यक्ति ने, सवाल हिंदू मुसलमान सिख ईसाई का नहीं है, मेरा एक प्रश्न है सबसे देश की जनता से, क्या एक भी किसी हिंदू भाई ने क्या किसी आतंकवादी को मारा? क्या किसी सिख समाज के व्यक्ति के ऊपर हमला किया? क्या किसी सिख समाज के व्यक्ति को गोलियों का निशाना बनाया? क्या कश्मीर के अंदर किसी आतंकवादी को मारा? क्या उसके हाथ में कोई कृपान थी? क्या उसके हाथ में बंदूक थी? क्या उसके हाथ में तरचूल था? क्या उसके हाथ में पत्थर था? गोलियाँ खाते रहे, बम खाते रहे। हम भारतीय हैं, चलो हम अगले रास्ते की तरफ चलते हैं, हम शांति के रास्ते पे चलते हैं। और मैंने बहनों के सुहाग उजड़ते हुए देखे, मैंने गोलियाँ चलती हुई देखी हैं, इनके घर उजड़ते हुए देखे हैं, इनके घर की कई तकलीफों को मैंने देखा है। मुझे इसलिए दर्द है। अगर कोई व्यक्ति ने किया तो कहूँगा, पर जिन्होंने आग लगाई है, मैं तो कहता पूरे देश के अंदर जहाँ जहाँ को आतंकवादियों के लिए, खालिस्तानियों के लिए, जहाँ आतंकवादी कश्मीरी आतंकवादियों के लिए साथ देते, हटाओ इनकी सुरक्षा। आप एनएसजी कमांडो भी देते हो, फिर ये आतंकवाद की बात करते हैं, फिर ये पाकिस्तान के हक में बोलते हैं, फिर आईएसआई की बात करते हैं, फिर आजाद कश्मीर की बात करते हैं। और यही चीज पंजाब में है। अब थोड़े दिन की पहले की बात है, सरकार बनने से पहले गीता जी को बुलाएँगे, खालिस्तान बनाएँगे। ये क्या मजाक हो रहा है अभी? मैंने मुझे बता दो, किसी हिंदू समाज ने किसी को मारा है, पीटा है, किसी का कत्ल किया तो बताइए, को है ही नहीं।
लेकिन फ़िल्म में ये भी कुछ लोग कह रहे हैं कि सिर्फ़ कश्मीरी पंडितों की हत्या नहीं हुई, वहाँ पे मुस्लिम भी मारे गए। उनके बारे में कोई बात ही नहीं कर रहा, फ़िल्म में कोई ज़िक्र ही नहीं करा उन्होंने।
जो सेकुलर मुसलमान, अभी बीजेपी के कई कार्यकर्ता मुस्लिम शहीद हुए, उनको शहादत कहते हैं।
जो अभी शहीद हुए, कांग्रेस के भी हुए होंगे, उनको शहादत कहते हैं। पर जो आतंकवादी कहेंगे वो मुसलमान नहीं है, वो काफिर था। आतंकवादी कभी आतंकवादी काफिर ही होता है, वो काफिर था। उनको आप कहेंगे मुसलमान, जो लोगों को मारने वाले, कश्मीरी पंडितों के ऊपर, भाइयों के ऊपर हमला करने वाले, उनकी भाइयों बे, बेटियों के ऊपर गोलियाँ बम चलाने वाले, उनको प्लान करने वाले, करवाने वाले और दहशत फैलाने वाले और पाकिस्तान आईएसआई के इशारे के ऊपर और हमारे उस वक्त के राजनीतिकताओं की गलतियों के कारण प्लान और तबाही मचाने वाले, वो मुसलमान हैं, वो काफिर है, ना वो मुसलमान है ना वो इंसान है। मैं फिर कहूँ, अगर 370 धारा अब हटी, हमारे अरबों खरबों का खून पसीने का पैसा, टैक्स का पैसा कश्मीर के अंदर आतंकवादियों के लिए लगाया गया। और उस वक्त कश्मीर के ये कुछ चंद लोग जब नई पिक्चर रखती थी बॉम्बे के अंदर और दिल्ली के अंदर, नई पिक्चर वहाँ नहीं देखते थे, बिज़नेस क्लास में आते थे, हमारे खून पसीने के पैसे थे, पिक्चर देखते थे, फाइव स्टार होटल में ठहरते थे और अगले दिन चले जाते थे, मजे लेते थे। और हमारे जवान गोलियाँ खाते थे और कश्मीरी पंडितों का प्लान होता था, कश्मीरी पंडितों की बाहू बेटियों का अपमान होता था, उनके ऊपर गोलियाँ चलाते थे। ये होता था उस वक्त की गलतियों से। कांग्रेस बुरी नहीं थी, कांग्रेस में आप भी हूँ, फर्क कितना है, इन्होंने कुर्सी सत्ता वोट से दोस्ती कर ली और मैंने मौत से दोस्ती कर ली। ये मेरा, मैं लाल रंग के खून से कांग्रेस के दफ्तर में मेंबर बना हूँ, अपना खून गिरा करके। कई मेरे दोस्त, कई मेरे जवान शहीद हुए। मैं नीले रंग की शाही से मेंबर नहीं बना, इतने साल हो गए, कुर्सी सत्ता का भूखा नहीं हूँ कोई। आज अगर कांग्रेस को बुरा कहते हैं तो कहीं ना कहीं सरदार पटेल जी पे भी उंगल उठाते हैं जी। आज अगर कांग्रेस को बुरा कहते हैं, लाल बहादुर शास्त्री जी पे भी आंच आती है। ये तो उनके कवच है, लाल बहादुर शास्त्री, सरदार पटेल, सुभाष चंद्र बोस, बाबा साहब अंबेडकर, जिनके कारण कारण कांग्रेस सजी थी। या इंदिरा जी की शहादत हुई तो हमने क्या आगे कर्म अच्छे किए कांग्रेस पूछिए, क्या क्या हमने बम नहीं खाए शरीरों पे? क्या हमारे साथ, क्या हम भेड़े बकरियाँ थे? क्या हमें भेड़े बकरियाँ समझ लिया? हमने बम खाए, हम भेड़े बकरियाँ हो गए। हाँ, रास्ते में तुरे फिरते ऐसे ही कीड़े मकोड़े हो गए। इन्होंने खाए थे इनके नाम का जो, अरे हम कब कहते नहीं खाए भाई। पर अगर इंदिरा जी की शहादत हुई तो कहीं ना कहीं गलतियाँ थी, शहादत हुई। क्यों भिंडरांवाले को तैयार किया? क्यों वो हाथ से निकल गया? क्यों ब्लू स्टार ऑपरेशन हुआ? क्यों चौरासी के दंगे हुए? क्यों पंजाब में छत्तीस हजार बेगुनाह का कत्लेआम हुआ? क्यों उन्नीस में उसमें से उन्नीस हजार हिंदू भाइयों का कत्लेआम क्या हुआ? उसका कौन जिम्मेदार? मेरा सवाल का जवाब दीजिए, जवाब दीजिए आप। क्या मतलब? आपने तो कहा था शहादत, जो छत्तीस हजार बेगुनाह लोग पंजाब में शहीद हुए, उन्नीस हजार हिंदू भाई शहीद हुए, हजारों हिंदू भाई सिख, सेकुलर सिख प्लान करके पंजाब से चले गए, ब्लू स्टार ऑपरेशन हुआ, चौरासी के दंगे हुए, पूरे देश के अंदर सिखों का अपमान हुआ, गले में टायर डाल के उनको रोल दिया गया।
क्या वो भेड़े बकरियाँ थे? किन की गलतियों से? वही तो कह रहा हूँ, ये पॉलिटिकल टेररिज्म सामने आना चाहिए, पंजाब में पिक्चर बननी चाहिए। उसमें ब्लू स्टार ऑपरेशन का भी ज़िक्र आए क्यों हुआ, उसमें चौरासी के दंगे क्यों हुए वो भी आए ये हुआ, उसमें भिंडरावाला क्यों अंदर घुसेड़ा गया वो भी वो भी सामने आए, उसमें छत्तीस हज़ार बेगुनाहों का कत्लेआम हुआ वो भी सामने आए, उसमें हिंदू उन्नीस हज़ार हिंदू भाई शहीद हुए वो भी सामने आए, हरमंदर साहब में इतने साल गोला बारूद हथियार रॉकेट लंचर कैसे गए वो भी सामने आए। कत्लेआम करने वाले, कत्लेआम कराने वाले पॉलिटिकल टेररिज्म के लीडर दिमाग इनके चले, ये तो साफ़ सुथरे होके आ जाए, इनकी कुर्बानी थी, बस इनकी कुर्बानी थी। और जो बाकी लोग लाखों लोग शहीद हो गए उनकी तो कुर्बानी नहीं थी, वो तो कीड़े मकोड़े थे। वाह भाई वाह, आम आदमी कीड़ा मकोड़ा, मैं भी कीड़ा मकोड़ा, है ना, घूमते फिरते ऐसे हैं भेड़े बकरियों की तरह काट दो मार दो, और आप आपकी हमेशा कुर्बानी। अरे वो कातलों के जिम्मेदार कौन थे जो लाखों जवान शहीद हो चुके, कश्मीरी पंडित शहीद हो चुके, तिरंगे झंडे का अपमान हुआ, पंजाब के अंदर छत्तीस हजार बेगुनाहों का कत्लेआम हुआ, घरों के घर उजाड़ दिए, खून की नदियाँ बहा दी। वो पवित्र नगरी हरमंदर साहब जहाँ हिंदू मुसलमान सिख ईसाई रोज नमस्तक करता है, कोई धर्म नहीं, कास्ट नहीं, जात नहीं, वो कहते हैं हमारा गुरुद्वारा साहब है, उसका अपमान क्यों हुआ? चौरासी के दंगे का जिम्मेदार कौन था? क्या दिल्ली के अंदर जो चौरासी के दंगे हुए, क्या किसी सिख समाज ने हिंदू को मारा था? मैं पूछना चाहता हूं, या पंजाब के अंदर किसी हिंदू ने सिख को मारा था? ना हिंदू और ना सिख का विरोध था। जड़ थी नफरत की, जड़ थी कुर्सी और सत्ता पाने की, जड़ थी सदा साथ सत्ता प्राप्त करने की। पाड़ो और राज करो, और देश को बर्बाद कर दिया। अभी तक आतंकवाद खत्म नहीं हो रहा। कौन है जिम्मेदार? नहीं किसने रखी, ये कौन दिखाएगा? मुझे दिखाना पड़ेगा किसी को दूसरे पार्ट के अंदर पिक्चर बनाने वाले।